नमस्ते दोस्तों मैं डॉक्टर रमेश डाकरिया कंसल्टेंट जोएंट रिप्लेस्मेंट एंड आर्थ्रेस्कोपिक सर्जन उत्कर्स होस्पिटल कोटा आज हम बात करेंगे कि हीप रिप्लेस्मेंट में कौन सा इंप्लांट बेस्ट रहेगा बहुत सारे पेशेंट ऐसे होते हैं जिनको हमेशा ये कंफूजन रहता है कि हम जो हीप रिप्लेस्मेंट करवाएं तो हमारे कौन सा इंप्लांट यूज करना चाहिए उस सीज को लेकर वह बहुत कंफूज रहते हैं तो आज मैं आपको बताऊंगा कि हिप रिप्लेस्मेंट में कौन सा इंप्लांट सबसे बेस्ट रहेगा तो ये डिपेंट करता है कि आपकी एज क्या है और आप कौन सी कंपनी का इंप्लांट यूज करते हैं अगर आपकी एज कम है जैसे कि आप 30 एर है 40 एर है 20 एर है तो मैं आपको एड़वाइस करना चाहूंगा कि आप अंसिमेंटेड इंप्लांट यूज करें और वो इंपोर्टेड इंप्लांट यूज करें तो उनकी जो लाइफ होती है वो बहुत ज्यादा होती है और आपके लंबे समय गया तक उसमें कोई तकलिफ क्लिप नहीं होती हो तो अगर आपकी एज कम है तो इसमें उसमें टीन-टाइब के इंप्लांट सब्सक्राइब दे थ nieuwe सब्सक्राइबजेयन क्बाव दोलन्टेया और डेल्टा सेरेमिक होता है जो सेरेमिक और सेरेमिक होता है मेटल और पॉली की कोस्ट कम होती है सेरेमिक और सेरेमिक की कोस्ट ज्यादा होती है लेकिन सेरेमिक और सेरेमिक में जनरली यह प्रॉब्लम देखने को मिलती है कि आप्टर ऑप्रेशन कुछ पेशंट में क्यूकिक साउंड या साउंड सुनाई देती है तो मैं आपको यह सला देना चाहूंगा कि जो सबसे बेस्ट क्वालिटी का अभी इंप्लांट है कम एज में वह सेरमिक और पोली है और इसकी लाइब भी अच्छी होती है और इसकी इ इंप्लांट यूज करना चाहिए तो इसमें इनकी कोस्ट कम होती है और यह इंडियन मेड भी होता है और इंपोर्ट भी होता है तो दोस्तों यह था है इंप्लांट के बारे में अगर आपको भी हिप जैंट्स में कोई तकलिप है या आप हिप रिप्लेस्मेंट करवाना हैं तो आप अपनी रिपोर्ट हम से शेयर कर सकते हैं और विस्तरत से डिस्कस कर सकते हैं जो वाट्सअप नंबर दिये हुए इसपे आप अपनी रिपोर्ट बेच सकते हैं तो हम आपको हिप रिप्लेस्मेंट के इंप्लांट के बारे में और अच्छे से बता सकते हैं थै झाल झाल